तो यार आज की इस वीडियो का टाइटल है ब्लड लाइन की शुरुआत। इसकी शुरुआत होती है समर स्लैम 2020 से, जहां पर मैच चल रहा होता है the Fiend Bray Wyatt versus Braun Strowman के बीच में यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। और इस मैच के एंड में पांच महीने बाद अपना रिटर्न करते हुए roman reigns अटैक कर देते हैं दोनों सुपरस्टार्स के ऊपर एज अ हील सुपरस्टार। इसके बाद हमें पता चलता है कि roman reigns के सर पे तो पॉल हेमन का हाथ आ चुका है। हालांकि roman reigns ने अपने इरादे पहले ही बता दिए थे कि वो यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए समर स्लैम में वापस आए थे। इसके बाद पेबैक 2020 के लिए एक मैच ऑफिशियल किया जाता है, जो कि एक no hold barred triple threat match था the Fiend Bray Wyatt versus Braun Strowman versus Roman Reigns के बीच में फॉर द यूनिवर्सल चैंपियनशिप. इस मैच को roman reigns जीतकर बन जाते हैं सेकंड टाइम यूनिवर्सल चैंपियन। इसके बाद यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए नंबर वन कंटेंडर के लिए एक फैटल फोर वे मैच कराया जाता है Big E, King Corbin, Matt Riddle और शेमस के बीच में। बट यहाँ पर बिग ई को इंजरी की वजह से बाहर जाना पड़ता है, जिसको रिप्लेस करते हैं Jey Uso. Jey Uso fatal four way match को जीत जाते हैं। इसके बाद क्लैश ऑफ चैंपियंस के अंदर roman reigns का सामना उनके अपने कजिन जे ऊसो के साथ होने वाला था। क्लैश ऑफ चैंपियंस के अंदर जे ऊसो उस मैच को हार जाते हैं टेक्निकल नॉकआउट की वजह से, क्योंकि जिमी ऊसो मैच के बीच में आकर के रिंग के अंदर एक टावल फेंक देते हैं। इसके बाद जे ऊसो को एक और मौका मिलता है यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए roman reigns के अगेंस्ट हेल इन अ सेल के अंदर। ये मैच एक I quit match था और इसके अंदर स्टेपुलेशन ये थी कि अगर जे ऊसो इस मैच को हार जाते हैं तो वो roman reigns के ऑर्डर्स को फॉलो करेंगे या फिर अपनी फैमिली को छोड़ देंगे। इस मैच के अंदर roman reigns जिमी ऊसो के ऊपर अटैक कर देते हैं और जे ऊसो को फोर्स करते हैं कि वो I quit कह के अपने भाई को बचा ले। फिर क्या था, जे ऊसो को न चाहते हुए भी I quit बोलना पड़ जाता है और roman reigns इस मैच को जीत जाते हैं। इसके बाद स्मैकडाउन के एक एपिसोड के अंदर सर्वाइवर सीरीज के लिए टीम स्मैकडाउन में क्वालिफाई करने के लिए जे ऊसो का मुकाबला डैनियल ब्रायन से होता है और इस मैच के अंदर जे ऊसो इस मैच को जीत जाते हैं। बट मैच खत्म होने के बाद roman reigns के कहने पर जे ऊसो दोबारा से अटैक कर देते हैं डैनियल ब्रायन के ऊपर और इस तरह से अब जे ऊसो भी roman reigns की तरह एक हील सुपरस्टार बन चुके थे। इस बीच जिमी ऊसो भी चोट से रिकवर होकर आ गए थे, बट उन्होंने roman reigns और जे ऊसो की टीम में शामिल होना मंजूर नहीं किया। बट फिर भी WWE ने स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियनशिप के लिए एक मैच ऑफिशियल किया the Usos versus the Mysterios के बीच में। इस मैच के अंदर मिस्टीरियोस इस मैच को जीत जाते हैं, बट इस मैच की जो एंडिंग थी वो काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल थी, जिसकी वजह से ऊसोस को फिर से मौका दिया जाता है। बट इस बार मैच के अंदर इंटरफेयर कर देते हैं roman reigns और अटैक कर देते हैं मिस्टीरियोस के ऊपर। और roman reigns की यही बात जिमी ऊसो को पसंद नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से roman reigns और जिमी ऊसो के बीच में टेंशन्स बढ़ने लगती हैं, जिसका नतीजा ये निकलता है कि जे ऊसो स्मैकडाउन के एक एपिसोड के अंदर वॉकआउट कर जाते हैं और इसका जिम्मेदार roman reigns जिमी ऊसो को ठहराते हैं, जिसके बाद जिमी ऊसो भी roman reigns की टीम में शामिल हो जाते हैं। 9 जुलाई 2021 को जे ऊसो भी वापस आ जाते हैं और इस तरह से 9 जुलाई 2021 को the bloodline की शुरुआत होती है। इसके बाद the honorary Sami Zayn भी ब्लड लाइन का पार्ट बन जाते हैं। वहीं क्लैश एट the castle के अंदर सोलो सिकोआ भी ब्लड लाइन का पार्ट बन जाते हैं। तो यार अगर तुम लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसी वीडियोस के लिए।